असलाम अलेकुम आज हम एक ने टापिक से अपने लेक्चर का अगाज करेंगे उमीद है आपको पिछले लेक्चर समझ भी आगी होंगे और आपने उन्हें नोडाउन भी कर लिया होगा अगर आपको किसी किसम की कोईरी का सामना है तो आप हमारे ब्लागर पर जागे कमेंड कर सकते हैं और क्वेस्टनिंग कर सकते हैं आज हमारा टापिक है इकाउंटिंग इक्वेशन अब हम आइस्ता आइस्ता मूव कर रहे हैं प्रैक्टिकल की तरफ त्यूरी अब हमारी तक्रीपन एंड होती जा रही है जहां जहां त्यूरी की जुरूत पढ़ती रहेगी मैं आपको वो बताता रहूँगा अकाउंटिंग इक्वेशन बेसी करीब अकाउंटिंग की जुबान में एक अकाउंटिंग का पिलर समझी जाती है एसेट्स इस इक्वल टू कैपिलिटल प्लस लाइबिलिटीज हमेशा याद रखियेगा कैपिल और लाइबिलिटीज इस दोनों का मजमुवा किसी भी कमपनी या बिजनस के एसेट्स के बराबर होना चाहिए अगर ये बराबर है तो इसका मतलब है आपका बिजनस बहुत अच्छे तरीके सरान कर रहा है और आपकी मैनेजमेंट ठीक काम कर रही है हमेशा एसेट्स कैपिटल और लाइबिलिटीज के एकोल होने चाहिए ये एक स्माल सा टॉपिक है बस एक्वेशन की हाद तक आप इसे याद रखें अगर इससे रिलेटिट अगर आपको किसी क्वेशन में इशु है तो आप पूछ सकते हैं क्योंकि टाइम कम होने के बाइस हम यहाँ पे मुकंबल क्वेशन साल्व आउट नहीं कर सकते हैं हमारा सबसे अब में टापिक्स शुरू होने जा रहे हैं सबसे जो में टापिक है जिसमें बहुत सारे स्टुडेंट्स अपनी गलती की वज़ा से फाइनेंशल अकाउंटिंग में पीछे रह जाते हैं वो है डेबिट और क्रेड़िट सिस्टम हम बात कर रहे हैं डबल इंट्री सिस्टम की डबल इंट्री सिस्टम याद रखे हैं कि हमेशा डबल इंटरिस सिस्टम में ट्रांजेक्शन इस्तमाल की जाती है जिसकी हम आल रेड़ी बात कर चुके हैं अपने प्रिवियस लेक्शर में अगर किसी ने वो प्रिवियस लेक्शर नहीं देखा तो काइनली उसे देखके आप फिर इसे अच्छे तरीके से समझ पाएंगे खैर ट्रांजेक्शन जो होती है कोई भी उसके अंदर हमें दो चीज़े मिलती हैं एक डेबिट और एक क्रेडिट डेबिट और क्रेडिट की चीज़ों को लेकर हमें आगे चलना होता है जिससे हम अपने फाइनल एकाउंट की तरफ पहुंचते हैं तो डबल इंटर सिस्टम क्या है अस सिस्टम कि इन विच असिस्टम विच है डेबिट अमाउंट विच इक्वली क्रेडिट अमाउंट कि ऐसा सिस्टम जिसमें डेबिट और क्रेडिट की अमाउंट आप उसमें ब्राबर होती है वो होता है डबल एंटरी सिस्टम डबल एंटरी सिस्टम को यह लिए कि हम डबल एंटरी को जर्नल एंटरी भी कह सकते हैं यह हम इसे सिंपल एंटरी भी कह सकते हैं जर्नल एंटरी यह एंटरी डबल एंटरी के लिए दोनों अलफाज यूज हो सकते हैं रूल एंटरी में आवे वहन?" रूल सबसेने दित जा भट्री में एंटतरillon और सबस्टतम यह सबसे important topic है rules for debit and credit अब तक के पढ़ेंगे lectures में यह सबसे important topic है rules for debit and credit याद रखिएगा पूरी accounting में debit को denote करते हैं debit को जाहिर किये जाता है इस denotion से और credit को इस लफज से जहां आपको accounting में यह लफज लिखावा नजर आए इसका मतलब है यह debit है और जहां accounting में आपको यह लफज लिखावा नजर आए इसका मतलब है यह credit amount है डेबिट क्रेड़िट पर्टिकुलर्स आप यह टेबल अपने पास बना लें पर्टिकुलर्स डेबिट और क्रेड़िट मैं आपको एक असान तरीका बताने जा रहा हूँ जिससे आपको इन्शालला ताला डेबिट और क्रेड़िट को समझने में मदद बिलेगी हमने बात की थी हमारे पांच हैड़ अपकाउंट्स हैं एसेट्स नमबर तू लाइबिलिटीज नमबर त्री कैपिटल नमबर फोर एक्सपेंसेज नमबर फाइव इंकम एसेट एसेट्स जब भी बिजनेस में इंक्रीज होगा उसे डेबिट करेंगे एसेट्स अगर इंक्रीज हो रहा हो उसे डेबिट करेंगे अगर डीक्रीज हो रहा हो तो उसे क्रेडिट करेंगे लाइबिलिटीज अगर इंक्रीज हो रही हो तो उसे क्रेडिट करेंगे डीक्रीज हो रही हो तो डेबिट करेंगे कैपिटल अगर इंक्रीज हो रहा हो तो क्रेडिट करेंगे डीक्रीज हो रहा हो तो डेबिट करेंगे अगर इंक्रीज हो रहे हो तो डेबिट करेंगे डीक्रीज हो रहे हो तो क्रेडिट करेंगे इंकम अगर इंक्रीज हो रही हो तो क्रेडिट करेंगे डीक्रीज हो रही हो तो डेबिट करेंगे आप इस टेबल को अच्छी तरह जह निशीन कर लें और इसे रीड डाउन कर लें और इसे कोशिश करें कि आप अपने पास लिख लें मैं रिपीट करता हूं ऐसे एसेट अगर इंक्रीज करें तो डेबिट लाइबिलिटी अगर इंक्रीज करें तो डेबिट और एसेट अगर इंक्रीज करें तो क्रेडिट लाइबिलिटी अगर इंक्रीज करें तो डेबिट अगर इंक्रीज करें तो credit decrease करें तो debit expenses अगर decrease हो तो debit increase हो तो credit income अगर decrease हो तो debit और अगर increase हो तो credit अब इस तरीके से भी इसे जहनिशीन कर सकते हैं टा कर दो हो बार कर दो कनायार थेंग घंगपश, कैनum dwa यहर यह तोvenant सकते हो जहां इसे प।खे जएपश स्ट टा कर 12 अँजब कर दो अगर को इसे ऩाने कर दो को शोय कर दो बार का यहाओना । Steps of double entry कि आप को double entry perform करते हुए कोर्स स्टेप इफियार करने चाहिए Identify Head of Account Number 2 Identify Nature of Account Number 10 Rule of Debit and Credit Double entry को perform करते हुए आप को ये तीनो स्टेप जे निशिंग करने चाहिए सबसे पहले जो ट्रांजेक्शन दी वी है आप उसमें से Head of Account को identify करें के Head of Account हमारा इसमें से क्या है एसेट है लाइबिल्टी है कैपिटल है एक्सपेंस है यह इंकम है नेचर आफ अकाउंट वो इनक्रीज हो रहा है यह डिक्रीज हो रहा है अगर एसेट है तो कौन सा एसेट है करेंट है नान करेंट है लाइबिलिटी है तो कौन सी लाइबिलिटी है करेंट है यह नान करेंट है expense है तो कौन सा expense है capital expense है या कुछ समाल सी उसकी plant and machinery के उपर छोटा मोटा expense है और उसके बाद rules of debit and credit जो आपको बताएगे हैं कि अगर asset liabilities increase हो रही हो तो उनके साथ क्या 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 करना है उसके बाद यह apply करेंगे एक हम example code कर लेते हैं एक करदेग यह यह बाद पर्टीश है चव्धंut पίर वाध टु तू धर यह example है हमारी अब इसमें यह एक हमारी transaction है financial information है इसमें सबसे पहले हम identify करेंगे कि हमारे head of account कौन से है हमारा एक head of account है rent rent चोंके expense है तो हमारा क्या होगा expense head of account बन जाएगा number 2 इसमें हमारा दूसरा head of account है cash cash हमारा asset है हमने identify कर लिया कि इस transaction में हमारे दो head of account है rent और cash कैसे अब nature of account हम देखेंगे और debit और credit का rule apply करेंगे rent चूंके expense है तो expense decrease हो रहा है या increase हो रहा है जाहरी बात है जब आप किसी को payment देते हैं आप किसी दुकानदार से कोई चीज लेने जाते हैं तो अपनी जेब से उसे पैसा देते हैं आपकी जेब से पैसा कम हो रहा होता है आप उसके बदले में कोई चीज ले रहे होते हैं लेकिन आपकी जेब से कैश जा रहा होता है कोई नई चीज आ रही ही होती है दो चीज़ें इन्वालब होती है एक ट्रांजिक्शन में तो यहां भी कोई ऐसा सेनारियो है आपने किसी लेंडलोड से जमीन ली हुई है जिसमें आप अपरे बिजनस कर रहे हैं आप उसके अगेंस्ट रेंट पे करते हैं जो कि आपका एक्सपेंस है आपने बिल्डिंग इस्तमाल की उसके अगेंस्ट कैश दिया आपका जो रेंट होगा यह हमारा expense account होगा और debit और credit के रूब के तहट expense चुँनके decrease हो रहा है expense sorry increase हो रहा है تو expense अगर हमारा इंक्रीज हो रहा है तो कहां प्याएगा debit side पे और cash हमारी क्युक्स हो रही है तो कहां प्याएगी credit side पे तो लहाजा इसकी entry यह बन जाएगी रेंट अकाउंट डेबिट तू कैश अकाउंट क्रेडिट कितनी अमाउंट से 5000 से हमेशा याद रखिए गया कोशिश कीजिए अपने क्यूंके स्टार्ड में आप अभी प्रैक्टर्स के सेशन में तो इसके नीचे नरेशन लिखने की कोशिश कीजिए जैसा कि यहां पर पेड रेंट थ्रू कैश और उसके बाद यह लाइन लाजमी लगानी है सिर्फ को सिर्फ यहां तर डेबिट क्रेडिट से पहले तर यहां तर तो यह आपकी क्या होगी डबल एंट्री इस सारे के सारे सेनारियो को इस सारे के सारे सेनारियो को आप डबल एंट्री कहेंगे यह आपकी double entry है rent to cash इस example कि अगर हमने double entry pass की यह transaction थी financial information थी हमारे पास इस से हमने double entry pass की तो हमारी बनी rent to cash आज के लेक्चर के लिए बस इतना ही इन्शाला जिनके रही तो नेक्स लेक्चर में मुलाकात होगी ओके अल्ला हाफिज